This is the lecture second, force and laws of motion. अब इस चैप्टर में स्टार्ट ही करेंगे हम आज बैलेंस्ड एंड अनबैलेंस्ड फोर्सेस के बारे में। बैलेंस्ड क्या होता है, अनबैलेंस्ड क्या होता है। आपके पास यहाँ पे एक टेबल पड़ा है, टेबल पे एक बॉक्स पड़ा है। आपके ये एक, आप समझो कि ये एक वुडन ब्लॉक है और इस वुडन ब्लॉक के यहाँ से भी एरो है, यहाँ से भी एरो है। अगर ये एक्स वाली रोप को, ये रोप है, ये जो है एक स्ट्रिंग है, ठीक है, ये एक स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग आप समझो कि ये एक रोप होता है। अगर इस वाले रोप को मैं खींचूंगा, so what will be the motion of this block? ये ये ब्लॉक किस तरफ जाएगा आपके हिसाब से? राइट जाएगा ना, तो ये ये Right right side में जाएगा।
Sir, yes sir.
So what if I pull this one, अगर मैं वाई वाले स्ट्रिंग को, वाई वाली रस्सी को खींचूंगा, so what will be, what will happen to this block?
Yes.
Where will it go? Go to left side. Okay, now uh, I have two hands in, and if I uh, hold these two strings from the from both sides and I stretch them equally with equal amount of force, what will be the motion? ये block कहाँ जाएगा? It will stay at its place.
तो वहीं पे रहे।
It will stay, okay, it will stay at its place. जहाँ पे है ये वहीं पे रहेगा। सो, ये चीजें जो है आपको, जैसे यहाँ पे अगर आप स्ट्रिंग uh, X को खींचोगे तो ये राइट जाएगा, स्ट्रिंग Y को खींचोगे तो लेफ्ट जाएगा। So if the block is pulled, जैसे मैं आप कह रहा हूँ कि इक्वल अमाउंट ऑफ Force से हम इसको खींचेंगे, ठीक है, राइट और लेफ्ट साइड से, what will happen? There will be no motion. So इसको हम कहते हैं, इस चीज को जब नेट मोशन जो है जीरो हो जाएगा, इसको हम कहते हैं Force. इस Force को हम कहते हैं बैलेंस Force. क्या कहते हैं इसको? इसको हम कहते हैं, इस Force लगाने को हम कहते हैं बैलेंस Force. जैसे यहाँ पे एक बंदा है, यहाँ पे दूसरा बंदा है, इनके बीच में रस्सी है और ये बंदा भी जो है सेम अमाउंट Force से खींच रहा है इस रस्सी को, ये भी खींच रहा है। अब बोलो रस्सी कहाँ जाएगी? रस्सी तो एक ही जगह पे यहाँ पे अटक जाएगी। तो यही होता है, इसको हम कहते हैं, इस Force को, इस Force के लगाने को हम बैलेंस्ड Force कहते हैं। ना ये बैलेंस Force जो होता है, it do not change the state of rest. जो रेस्ट uh, में था इसको चेंज नहीं करेगा, और of motion of an object, या अगर कोई मोशन में है उसको वो चेंज नहीं करेगा, क्योंकि इसको जो Force लग रहा है वो बैलेंस्ड है, यानी उसको दाएं से भी वही वही अमाउंट ऑफ Force लग रहा है, बाएं से भी, यानी जो जिस शेप में होगा वो वहीं पे वैसे ही पोजीशन पे रहेगा, इसको कोई भी चेंज नहीं आएगी जब बैलेंस्ड Force लगता है। अब सिचुएशन एक है, दो अपोजिट फोर्सेस जो है वो एक्ट कर रहे हैं एक ब्लॉक पे। जैसे यहाँ पे एक ब्लॉक है, एक ब्लॉक है और Force को जो हम मेजर करते हैं वो हम एन में मेजर करते हैं। What is N?
Newton.
Good. So newton जो होता है, this is the S I unit, S I unit standard international, ठीक है, इसको हम एस आई तभी कहते हैं, standard international unit of what, ये किसका यूनिट होता है?
Force.
Force का, ठीक है। तो एक ब्लॉक है, ये एक ब्लॉक है, यानी आप समझो कि एक बॉक्स है, तो इस पे जो है दो दो अपोजिट Force लग रहे हैं। अपोजिट मींस एक राइट साइड से लग रहा है, दूसरा लेफ्ट साइड से लग रहा है। सो, ये जो फोर्सेस है डिफरेंट मैग्नीट्यूड के हैं, एक सेवन न्यूटन है, दूसरा इलेवन न्यूटन है, ओके, एक सात न्यूटन है, दूसरा ग्यारह न्यूटन है। So begin to move in the direction of the greater force. ये ब्लॉक जो है ये कहाँ जाएगा? जिस साइड से इसको Force ज्यादा लग रहा है। तो आपके हिसाब से कौन सा साइड है जहां पे ज्यादा Force लग रहा है?
Sir, right.
So this is the right side. So this block will move towards right because right side वाले बंदे ज्यादा है या राइट साइड वाला जो Force लग रहा है वो ज्यादा पावरफुल है। इस हिसाब से the two force are not balanced. यहाँ पे क्या था, ऊपर आप देखो यहाँ पे क्या था, the force was balanced.
Balance.
यहाँ पे क्या है, the force is not balanced. And this is called the this is called the unbalanced force.
Not balance.
इसको हम क्या कहते हैं? Unbalanced Force, क्योंकि ये बैलेंस नहीं है, इक्वल नहीं है।
Unbalanced.
So the unbalanced force acts in the direction of block moves, यानी जहां ब्लॉक जाता है अनबैलेंस्ड Force वहीं जाता है। यानी इसको जो Force अब लगेगा, यानी जहां ये मूव करेगा वहां का इसको Force लगता है, और जो ये Force इसको यहां ले जा रहा है, जिस Force से यहां जा रहा है, क्योंकि वो अनबैलेंस्ड है और वो उसी उसी डायरेक्शन में जाएगा। So this force is called the unbalanced force. Okay, यानी जब अनबैलेंस्ड Force होता है, जिस साइड का Force ज्यादा होता है ब्लॉक उसी साइड से जाएगा। Okay, this suggest that an unbalanced force acting on an object brings it in motion. जब बैलेंस्ड था ये एक ही जगह था, इसको यहां से भी फाइव न्यूटन थे, यहां से भी फाइव न्यूटन Force थे, ये कहीं पे भी अपना पोजीशन चेंज नहीं करेगा। बट जब इसको जो है अपोजिट Force मिला और वो भी डिफरेंट मैग्नीट्यूड का, एक सात दे रहा है, दूसरा ग्यारह दे रहा है, ग्यारह वाला ज्यादा पावरफुल है, इसका मतलब हो गया ये ग्यारह की ओर चला जाएगा और ग्यारह की ओर जो है खींच जाएगा और ये उसी डायरेक्शन में चला जाएगा। So this is the unbalanced force जो आपको ध्यान में रखना है। So this is the crux of the chapter, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड की और बात है। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स है, यहाँ पे दो बच्चे हैं और ये कंटिन्यूअसली आप देखोगे कि दो बच्चे जो है, एक छोटा भाई है, दूसरी बड़ी बहन है, ये दो जो है एक बड़े बॉक्स को ड्रैग कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं ये?
So they are dragging a box over a floor, ठीक है, एक फ्लोर है, अब क्या फ्लोर है हमें नहीं पता, बट फ्लोर पे है ये बॉक्स और इसको ये ड्रैग कर, इसको धक्का दे रहे हैं। So they they are trying to apply force. इन्होंने जो है ऊपर आप डायरेक्शन में देखोगे कि they are applying a force. So force जो है यहाँ पे एरो इस डायरेक्शन में जहां पे जहां पे जहां से धक्का दे रहे हैं तो उस डायरेक्शन का Force लग रहा है। But there is something arrow, this is the back arrow. What is this back arrow? और ये फ्रिक्शनल Force कौन दे रहा है? फ्लोर दे रहा है, फ्लोर दे रहा है फ्रिक्शनल Force. और ये जो ऊपर फॉरवर्ड डायरेक्शन में Force दे रहे हैं ये दो बच्चे, तो ये इसको यहाँ खींच रहा है और फ्रिक्शनल Force उसको वापस दे रहा है। आपके हिसाब से यहाँ पे देखो एरो का साइज ये दोनों जो है बराबर, इसका मतलब हो गया जितना ये यहाँ से धक्का दे रहा है यहाँ से जो फ्रिक्शनल Force है इसके बराबर है। इसका मतलब हो गया जब फ्रिक्शनल Force हमारे धक्का देने वाले Force का अमाउंट सेम होगा तो ब्लॉक जो है या बॉक्स जो है अपनी जगह से हिलेगा नहीं, है ना, वो अपनी जगह से नहीं हिलेगा। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने बहुत मेहनत की तो ये हिला नहीं। इसके बाद इन्हें इनको बहुत गुस्सा आया तो ये सोचने लगे कि हम बहुत ज्यादा धक्का देंगे, तो इन्हें बहुत ज्यादा जी तोड़ मेहनत की। तो आप देखोगे जो एरो था अभी वो छोटा था पहले, अब वो एरो कितना हो गया, अब थोड़ा सा बड़ा हो रहा है। इसका मतलब हो गया इन्हें Force जो लगा अब वो Force इस डायरेक्शन में लग रहा है और Force जो लगा वो ज्यादा है, तो जो फ्रिक्शनल Force है जो जमीन अपोज कर रही है इस बॉक्स के मोमेंट को, क्योंकि जमीन ने इसको बॉक्स को अपने ऊपर रखा है और जो ये अपोज कर रही है इसके मोमेंट को, सो सेम अमाउंट जो फ्रिक्शनल Force है वो इसको बैक डायरेक्शन में लग रहा है। This frictional force is almost same similar to the force which they are applying. इसका मतलब हो गया नेट मोमेंट जीरो, तो ये फिर से मोमेंट नहीं करेगा। अब इनको बहुत ज्यादा और गुस्सा, इन्हें बहुत मेहनत करी। इसका मतलब ये हो गया कि जितनी भी ये मेहनत कर रहे हैं, जितना भी ये प्रेशर दे रहे हैं, जितना भी ये Force लगा रहे हैं, स्टिल जो ये इनका जो फ्रिक्शनल Force है वो बिल्कुल उनके पुशिंग Force के बराबर हो रहा है, इसीलिए बॉक्स हिलता नहीं है। अब इनने क्या किया, इनका Force जो है अब लग रहा है वो ज्यादा लग रहा है। इनने Force क्या दिया, बहुत अमाउंट, और फ्रिक्शनल Force जितना जमीन अपोज कर सकता था वो इतना ही है। इसका मतलब हो गया जो इनका Force है वो बहुत ह्यूज है, और इसका मतलब हो गया जो बॉक्स है अब वो मूव करना स्टार्ट करेगा। You got the point? So ये अब मूव करना स्टार्ट करेगा।
Yes sir.
The children push the box harder, still the pushing force becomes bigger than bigger than the frictional force. यानी जितना भी ये अब धक्का दे रहे थे इस वाले अभी, तो जितना ही धक्का दे रहे थे वो उतना वो अपोज कर रहा था। अब जो ही इस फ्रिक्शनल Force से ज्यादा Force देंगे तो इससे ज्यादा हो जाएगा। So what has happened here, पहले यहाँ पे क्या था, बैलेंस्ड Force है ना, कि पहले क्या था, जितना वो फ्रिक्शन हो रहा था यहाँ से जो है उतना ये अपोज कर रहे थे।
Yes sir. Balance.
अब जब इनका अनबैलेंस्ड Force हुआ, यानी इनका अमाउंट Force का ज्यादा हो गया फ्रिक्शनल Force से, इसका मतलब हो गया so it has brought the box in motion. यानी जब हमने पिछले पेज में भी देखा, जहां पे भी अनबैलेंस्ड Force होगा वहां पे मोशन आता है, वहां पे मोशन होती है, वहां पे मूवमेंट होती है। So movement happens and box is dragged in forward direction और in the right direction. So this is unbalanced force. ये जो Force यहाँ पे आप लगा, so this is now unbalanced force. So the box starts moving in the right direction. Okay now, तो एक बंदा जो है पैडल दे रहा है, आपने आप साइकिलिंग करते हो, ठीक है, एक बंदा जो है वो साइकिलिंग करता है, तो जितना वो पैडल देगा और जितना जोर से वो देगा तो साइकिल जो है उतनी स्पीड बढ़ेगी उसकी। और जो ही उसने स्टॉप किया पैडल जो है वो थक गया तो उसने स्टॉप किया, हॉल्ट पे आ गया, अब वो मूवमेंट नहीं करेगा। इसका मतलब हो गया धीरे धीरे साइकिल जो है वो खुद से रुक जाएगा। What has happened? सो ये पहले जो है जोर देता है, फिर धीरे धीरे ये देखो स्टॉप करेगा, ये रुक गया। अब जो ही अगर इसने कंटिन्यूअसली स्टॉप ही किया तो there will come a time that this cycle will stop moving, है ना, ऐसा ही होगा होगा ना, तो ये होता है। So an object maintains its motion under the continuous application of unbalanced force. यानी जमीन जो है इसको अपोज करेगी, अगर इसने पैडल बंद किया तो जमीन इसको अपोज करेगी, धीरे धीरे वो रुक जाएगा। बट अगर इसने अनबैलेंस्ड Force, यानी जो ये Force लगा रहा है that is greater than the frictional force. जमीन जमीन क्या देती है, opposite force, that is the frictional force.
Friction.
और ये जो ऊपर लगा रहा है, so this is F R, so जो ऊपर लगा रहा है इस डायरेक्शन में जहां से जा रहा है, तो this is its own force. और ये जो Force ये लगा रहा है ये जमीन के फ्रिक्शनल Force से ज्यादा है। इसका मतलब हो गया दो फोर्सेस लग रहे हैं, एक राइट डायरेक्शन में, दूसरा लेफ्ट डायरेक्शन में। So again this is the unbalanced force. कहा जाता है जब तक अनबैलेंस्ड Force मौजूद है तब तक जो है साइकिल या कोई भी चीज जो है वो मोशन में रहती है, ठीक है। तब तक क्या होता है, an object maintains its motion under the continuous application of unbalanced force, ठीक है। यानी जब तक अनबैलेंस्ड Force रहेगा तब तक वो सबस्टेंस कंटिन्यूअसली मोशन में रहता है। If this unbalanced force is stopped, यानी इसने पैडल देना बंद किया, यानी अपना Force कंप्लीट डाउन हो जाएगा। अब अब क्या बचा, जो रिवर्स डायरेक्शन में Force लग रहा है जमीन का, what is that, what is that, frictional force, तो उसको खुद से स्टॉप करेगा।
So friction.
यानी There will be a change either in its speed or in the direction of its uh, its motion. यानी फिर स्पीड भी धीरे धीरे कम हो जाएगी या इसकी डायरेक्शन भी जो है चेंज हो सकती है because of the frictional force, क्योंकि अनबैलेंस्ड Force अब बंद हो गया। इसका टोटल ये निकला, thus to accelerate the motion of an object an unbalanced force is required. यानी जब हमें किसी चीज को कंटिन्यूअसली मूवमेंट कराना है तो अनबैलेंस्ड Force उसके लिए कंटिन्यूअसली चाहिए। And the change in its speed or in the direction of motion would continue as long as this unbalanced force is applied. यानी जो हमने कहा कि जब तक और जिस डायरेक्शन में ये अनबैलेंस्ड Force रहेगा तब तक ये चीज जो है कंटिन्यूअसली मोशन में रहेगी, और जो ही हमने स्टॉप किया अनबैलेंस्ड Force जो है अब धीरे धीरे बैलेंस क्रॉस करेगा, फिर धीरे धीरे फ्रिक्शनल Force उससे भी ज्यादा हो जाएगा और धीरे उसको ये स्टॉप ही कर देगा। So what if this force is completely removed, यानी कोई भी Force नहीं बचा, कुछ भी नहीं बचा, what will happen?
Sir body move नहीं करेगी।
Body move नहीं करेगी। So what if there is no friction? जो चीज मूवमेंट कर रही है ना वो कभी स्टॉप नहीं करेगी, और जो स्टॉप है वो कभी मूवमेंट नहीं करेगी।
सर सर मैं
आया समझ? अगर हम अगर हाँ, there will be a continuous motion.
जैसे मतलब आप कह रहे हो कि रेस्ट।
The object will continue to move with the velocity it has acquired till then. यानी उस टाइम जिस टाइम ये स्टार्ट हुआ था, फिर हमने Force सारे दुनिया से गायब कर दिए, तो वो चीज जो चल रही है वो कंटिन्यूअसली चलेगी, और जो हमने स्टॉप की वो बिल्कुल स्टॉप ही रहेगी, वो कभी चेंज नहीं करेगी अपनी direction. So this is the end of lecture for today.
Thank you so much for joining me. If you enjoyed the video, please hit the like button, share this video with other students, subscribe to my channel, press the bell icon for sure. Thank you so much guys.